हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे ऐसी पूड़ी जिसमें हम गेहूं के आटे का यूज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। घर में सभी नॉर्मल पूड़ी और पराठा खा के बोर हो ही जाते हैं, तो आज हम बनाएंगे बेसन और पोहे से एक डिफरेंट स्टाइल में पूड़ी। यह खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और सभी इसको बहुत शौक से खाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को फॉलो करें। तो आप चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं पोहा और बेसन से पूड़ी बनाना। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है 1 कप बेसन और 1 कप ही पोहा। सबसे पहले हम पोहे को 2-3 बार अच्छे से वॉश करके इसको गलाएंगे और 5 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। ये देखिए, पोहे को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको बहुत ही अच्छे से सोक भी कर लिया है। लगभग 5 मिनट हो गए हैं, पोहा अच्छे से सोक हो गया है। अब हम लेंगे एक मिक्सिंग बॉल और सबसे पहले पूड़ी का डो तैयार कर लेते हैं। इसके लिए ये जो हमने पोहे को सोक किया था इसको मिक्सिंग बॉल में डालेंगे। ये पोहे को मैंने मिक्सिंग बॉल में डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूंगी बेसन। इस सेम क्वांटिटी में मैंने बेसन लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ नमक स्वाद के अनुसार। साथ में डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची, ये भी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। सौंफ डालूंगी साथ में one four teaspoon. One four teaspoon ही मैंने अजवाइन ली है, इसको हाथों से थोड़ा सा इस तरह से क्रश करके डालेंगे। और साथ में इसमें मैं मिलाऊंगी 1 टीस्पून कसूरी मेथी, इसको भी हम हाथों से इस तरह से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। इससे खुशबू और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। और अब लास्ट में इसमें मैं मिला दूंगी 1 टीस्पून ऑयल, ये हम मोयन के लिए डालेंगे। इससे जो पूड़ी बनेगी वो बहुत ही खस्ता बनेगी। अब इन सभी को हम हाथों से अच्छे से मथते हुए मिक्स करेंगे। पोहा हमारा ऑलरेडी गीला है, इसलिए इस तरह से इसको हमें दबाते हुए बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। अभी इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है और थोड़ा-थोड़ा बाइंड भी होने लग गया है। अब हम इसमें बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है।
ये देखिए, ये टाइट डो बनके तैयार हो गया है। इसमें लगभग दो से तीन चम्मच ही पानी लगा है। अब हम इसको ढक के रख देंगे लगभग दस मिनट के लिए। लगभग दस मिनट हो गए हैं, हम डो को चेक कर लेते हैं। मैं हाथों पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करूँगी और इसको अच्छे से मथूंगी। जिस तरह से हम नॉर्मल पूड़ी के लिए आटे को मथते हैं, उसी तरह से इसको हमें अच्छे से मथना है। ये देखिए, पूड़ी के लिए अच्छा स्मूथ डो बनके तैयार हो गया है। अब हम इसकी पूड़ी बेल लेते हैं। पूड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम आटे की छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे। पूड़ी आप अपने हिसाब से मोटी या पतली बना सकते हैं। इस तरह से पहले मैं चार पांच लोइयां बना के रखूंगी। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसकी लोइयां बना ली है। अब हम प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और हम पूड़ी को बेल लेंगे। ये देखिए, पूड़ी को मैंने बेल लिया है। अब मैं इसको प्लेट में रख दूंगी और बाकी पूड़ियां भी इसी तरह बेलूंगी। जब तक हम पूड़ियों को बेल रहे हैं तब तक हम साथ में ऑयल भी गर्म करना रखेंगे। ये देखिए, मैंने पूड़ियों को इस तरह से बेल लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ और इसको तल लेते हैं। पैन में मैंने तेल को डाल दिया है और तेल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें पूड़ी को डाल देती हूँ। इसको हम थोड़ा सा ऊपर आने देंगे। उसके बाद इसको इस तरह से चारों तरफ से दबाते हुए थोड़ा सा फुलाएंगे। ये देखिए कितने अच्छे से फूल गई है। अब हम इसको टर्न कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से इसमें गोल्डन कलर आ गया है। दूसरी साइड से भी इसी तरह हम इसको तलने देंगे। ये देखिए, दूसरी साइड से भी ये बहुत ही अच्छे से तल गई है। अब हम इसको निकाल लेंगे और बाकी बची हुई दूसरी पुड़िया भी हम इसी तरह से तल लेंगे। ये देखिए, सभी पुड़ियों को मैंने तल लिया है। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी फूली हुई बनी है और बहुत ही क्रिस्पी भी बनी है। आप इसको सब्जी, सॉस या चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। होपफुली आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू जरूर शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.